नमस्कार और आप देख रहे हैं WWE news Hindi YouTube channel. तो guys, WWE Friday night Smackdown 29 October का एपिसोड हो चुका है। यहाँ पर Brock Lesnar को लेकर एक चौंकाने वाली चीज़ देखने को मिली। बैक स्टेज बातों ही बातों में कायला ब्रेक्सटन ने Paul Heyman को फंसा दिया, लेकिन Smackdown के इस एपिसोड में ट्राइबल चीफ ROMAN REIGNS ने दस्तक नहीं दी। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों को लेकर बात करने वाले हैं कि Brock Lesnar को लेकर यहाँ पर क्या कुछ देखने को मिला और Paul Heyman और कायला ब्रेक्सटन के बीच क्या कुछ बातचीत हुई। तो वीडियो होगी काफ़ी इंटरेस्टिंग, इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। Smackdown के दौरान जनरल मैनेजर एडम पियर्स अपनी ऑफिस के अंदर से लाइव होते हैं। यहाँ पर वह Brock Lesnar को लेकर बात कर रहे होते हैं और उनकी डिसरिस्पेक्ट को लेकर वह नाराज भी होते हैं। एडम पियर्स बताते हैं कि किस तरह Brock Lesnar ने कंपनी की भावनाओं और आत्मा को ठेस पहुंचाई है। फाइनली एडम पियर्स एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करते हुए बताते हैं कि उन्होंने Brock Lesnar के ऊपर $1 मिलियन का फाइन लगाया है। अगर इंडियन करेंसी के हिसाब से देखा जाए तो Brock Lesnar के ऊपर 7.5 करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। एडम पियर्स के इस प्रोमो को Paul Heyman back stage TV में देख रहे होते हैं और Brock Lesnar के ऊपर लगे $1 मिलियन के फाइन के बारे में सुनने के बाद Paul Heyman मुस्कुरा रहे होते हैं। तभी वहां पर कायला ब्रेक्सटन आ जाती हैं और Paul Heyman से सवाल जवाब शुरू करती हैं। कायला ब्रेक्सटन यहां पर Paul Heyman से Brock Lesnar के बारे में पूछती हैं, लेकिन Paul Heyman यहां पर ROMAN REIGNS के बारे में बात करना शुरू कर देते हैं। Paul Heyman कहते हैं कि ROMAN REIGNS ने हर किसी को स्मैश किया है, Brock Lesnar को भी, और अब ROMAN REIGNS को कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने क्राउन ज्वेल में Brock Lesnar को हराया है। कायला ब्रेक्सटन कहती है कि मैं Brock Lesnar के बारे में पूछ रही हूँ कि वह अभी क्या करने वाला है। तो Paul Heyman कहते हैं कि Brock Lesnar ऑफिस में जाएगा और सबकी धज्जियां उड़ा देगा, खास तौर पर एडम पियर्स की। वो बीस्ट Brock Lesnar है, वह कुछ भी कर सकता है। इस दौरान Paul Heyman Brock Lesnar की तारीफ में इतने मग्न हो जाते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चलता कि वह अपने पुराने अंदाज में बात करने लग गए हैं, जैसा कि वह Brock Lesnar के साथ रहते थे तब करते थे। और इतने में ही Paul Heyman समझ जाते हैं कि वह कुछ ज़्यादा ही बड़बड़ा रहे हैं, इसलिए वह कायला ब्रेक्सटन के आगे हाथ जोड़ते हुए कहते हैं कि प्लीज़ लीव मी एलोन। तो अब देखने वाली बात यह होगी कि Brock Lesnar $1 million fine पर किस तरह रिस्पॉन्स करेंगे। तो गाइज, इस पर क्या है आपके ख्याल, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे कर दीजिएगा लाइक और शेयर। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।